आज हम बनाएगे गाजर मटर की सब्जी यह हमने लाल गाजर लिया है लाल गाजर सब्दियों में बहुत अच्छी आती है तो सब्जी विसकी बहुत अच्छी बहुत अच्छी बादा केजी हमने गाजर लिया है इसको चोटा-चोटा काट लिया है हमने यह लाल वाली गाज छाहे तो ले या इसको कि गर सकते हैं एक चमच हमने अधर क्लैसून के पेश्ट लिया है हमने ले ली है दो बड़े चमच इनने देख लिये तनी हमने उले काट लिया यह का दो पेस्ट बना ले देते हैं अब हमारा गरम हो गया है इसमें डाल देते हैं लैटून द्रख और इसे ख़ड़ा भूं देते हैं अब दाल देते हैं जो पेज ने बनाया था और इसे भी पका लेते हैं देते हैं अब हमारा नमक डाल देते हैं ताकि जल्दी से हमारा टमाटर पक जाए जाए आग अगा कि अब इसमें डाल देते हैं कुछ मसाले वन फॉर्ट समच हम हल्बी डाल देते हैं एक चमच हम धनिया पाउडर एक चमच लाल मिर्ची थोड़ा सा जीरा पाउडर डाल देते हैं और इसे एक मिनत के लिए भून लेते हैं हल्दी पाउडर आप कमें डाले क्योंकि हमें गाजर और मतर का कलर अच्छा चाहिए ज्यादा डालेंगे तो पीला हो जाएगा मसाला हमारा बुन गया है अब हम इसमें डाल देते हैं गाजर अगर आपके पास फ्रेस मतर है तो आप साथ में ही डाले मेरे पास फ्रोजल मतर है में तो तीन से चैर मिनत के बाद डालो में जब गाजर थोड़ी सोब्ट हो जाएगी और साथ में ही डाल देते हैं सूखी मेथी, सूखी मेथी से इसमें अच्छा फ्लेवर आता है, आप चाहें तो डाले या बिना इसकी भी बना सकते हैं, अच्छे से मिक्स कर देते हैं कर लिया है, दो चमच में पानी डाल देते हैं, नीच कर देंगे, और इसको कवर कर देंगे, और बीच रीच में दिलाते हुए पकाएंगे तीन से चार मिनट हो गए हैं, गादर हमारी थोड़ी सोफ्ट हो गई है, हम डाल देते हैं मतर अब डाल देते हैं, आदा चमच नमक आप अपने एच्छे से कम ज्यादा कर सकते हैं, अच्छे से मिक्स करेंगे, और फिर ढबते हम पकाएंगे और बीच बीच के चलाते रहेंगे कवर कर देते हैं आईए अब देख लेते हैं सब्जी हमारी बन गई है अब यह आपको सावर कड़के दिखाते हैं अब हमने डाल दिया अब हम इसमें डाल देते हैं चमच घी इससे अच्छा फ्लेवर हो जाता है घी से कर दो